Hello viewers, welcome back to my channel again great solution institute में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मुकुल और आज आपको बताने वाला हूँ tally prime 4.1 रिलीज़ के अंदर हम अकाउंटिंग मॉड्यूल कर रहे हैं, जिसके अंदर हमने केस स्टडीज़ के ऊपर काम कर रहे हैं और जो कि हम पूरे 12 महीना की एंट्री करने वाले हैं। बता दूँ आपको, अभी तक हमने 11 मंथ की एंट्री कर ली है अप टू March, अप्रैल से लेके फेब तक। अब हम बात करने वाले हैं आज की डेट में अंदर इस वीडियो के माध्यम से March की एंट्री, जो कि बहुत ही क्रूशियल है। अगर वीडियो लंबी नहीं हुई फिर तो मैं आपको जो एडजस्टमेंट एंट्री है वो भी मैं इसी के अंदर बता दूंगा। अगर वीडियो लंबी हुई मेरी 20 मिनट से ऊपर, फिर मैं बताऊंगा उसको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। पर देखते हैं, अभी चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना देर किए। शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा कि जो कोई व्यूअर चैनल पर पहली बार आया है, ऐसे यूज़फुल कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, अदरवाइज़ आप इसको लॉस कर देंगे अपना, क्योंकि वीडियोज़ बहुत ही काम की हैं जो कि एक अच्छा अकाउंटेंट तैयार करने वाली हैं अगर आप इसको प्रॉपर टाइमली फॉलो करते हैं। और जो जो मैं बताता हूँ आपको विद स्टडी मटीरियल, जो कि हमारी एप्लीकेशन के अंदर ऑलरेडी अवेलेबल है, आपको जो लिंक है वो ऐप का मिल जाएगा आपको हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, जाके वहाँ से आप कर सकते हैं डाउनलोड। और केस स्टडीज़ को, इवन की पीपीटीज़ को और टैली के नोट्स को, हर एक चीज़ आपको मिलेगी हमारे फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन के अंदर, जो कि Mobile App का एक हिस्सा है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में आपका अपना मेंटर मुकुलपुरी। स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। तो देखते हैं पहले कौन सी एंट्री है आज। ये कुछ मेरे March की एंट्री है और ये क्या कहती हैं कि 3 March को हमने सैलरी पे की। अब सैलरी मुझे पता है कितनी है, 4501 है, 7501 है, टोटल कितनी है 12,000 रुपये। अब मुझे कैसे पता, क्योंकि आप देखिए नंबर लिखा है 5, हम किस पे नंबर पे हैं 134 पे। इसका मतलब क्या है कि 129 एंट्री पहले से हम कर चुके हैं, कब से, अप्रैल से लेके फेब तक की। तो वो आपको सारी केस स्टडी पढ़नी पड़ेंगी, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, तब जाके आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो वो आपको सारे आप कर सकते हो हमारी ऐप से जाके निकाल के, ठीक है। तो मैं बात करता हूँ अभी 3 तारीख की एंट्री है और मैंने सैलरी पे की है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ vouchers के ऊपर। अभी मेरी कौन सी है, यहाँ पे डेट लूँगा 3 तारीख, एफ टू, तीन माइनस तीन का मतलब है यहाँ पे 3 March. सैलरी पे कर रहा हूँ तो यहाँ पे स्टाफ सैलरी मेरा पहले से बना हुआ है और टोटल कितना एक्सपेंस है मेरा 12,000 रुपये का है। पेमेंट कैसे गई है मेरी, एस बी आई से गई है। चेक नंबर आपको पता है, डाल सकते हो, नहीं तो छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे नंबर क्या आ रहा है इसका, 134 नंबर है 3 तारीख की। तो मैंने यहाँ पे नंबर डाल दिया आपकी रेफरेंस के लिए कि एंट्री नंबर जो है मैं यहाँ पे ये कर रहा हूँ 3 March. ये मेरी पहली एंट्री हो गई। फिर हम बात करते हैं अगली एंट्री की। रेंट पे किया, रेंट मेरा कितना है 2500 रुपये, मुझे पहले से पता है। 5 तारीख की एंट्री है, मैं डेट पे जाता हूँ, डेट लेता हूँ 5 और यहाँ पे लेता हूँ मैं क्या, ऑफिस रेंट या फिर रेंट के नाम से जो अकाउंट बना होगा ये रहा। कैसे पे किया मैंने, मैंने कैश पे किया नहीं, मैंने बैंक से पे किया। चेक नंबर पता है डाल दीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। तो मैंने बैंक लिया यहाँ पे, 135 नंबर है और यहाँ पे आएगा 5। हालांकि डेट को डालना चाहो डाल दो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, बस नंबर ज़रूरी है आपकी रेफरेंस के लिए। इसके बाद बात करते हैं 8 तारीख को हमने पे किया ऑफिस मेंटेनेंस 750 रुपये कैश, ठीक है।
आठ तारीख को डेबिट होगा हमारा ऑफिस मेंटेनेंस कितना, सात सौ पचास रुपये, और यहाँ पे आ जाएगा टू कैश, और इसका नंबर कितना है, इसका नंबर है वन थर्टी सिक्स। एंटर किया एंड फिनिश। आठ मार्च की एंट्री हो गई। फिर हम दस मार्च की एंट्री करते हैं। क्या कह रहा है कि तीस हज़ार रुपये हमारे को कैश में आया है consulting revenue from I television network से। ठीक है, आई टेलीविज़न से नेटवर्क से हमारे को पैसे आ गए कंसल्टिंग रेवेन्यू के, तो डेटर तो है नहीं क्योंकि हमने एक सर्विस दी है, पैसा आ गया, बात खत्म हो गई। तो हम लोग सीधा करेंगे क्या, अपने इनकम को क्रेडिट। तो यहाँ पे कैश आया विच मीन्स वाउचर आएगा रिसिप्ट। तो मैं पहले डेट चेंज करता हूँ, डेट लेता हूँ यहाँ पे दस और वाउचर आएगा हम यहाँ पे रिसिप्ट क्योंकि पैसा आ रहा है। और किस हेड में आ रहा है, ये आ रहा है हमारा कंसल्टिंग रेवेन्यू में। कितना पैसा आ रहा है, तीस हज़ार रुपये आ रहा है। और कैसे आ रहा है, हमारे पास से कैश आ रहा है। तो मैंने यहाँ पे कर दिया कैश को डेबिट, एंटर किया। और ये कब की एंट्री है, वन थर्टी सेवन नंबर, एंटर किया एंड फिनिश। उसके बाद हम बात करते हैं बारह तारीख की एंट्री को, क्या कि हमने चौदह सौ पचास रुपये कैश पे किया है बिजली का बिल। ठीक है, बारह तारीख की एंट्री है, डेट ली मैंने बारह, और यहाँ पे आएगा इलेक्ट्रिसिटी बिल, कितना बिल है, चौदह सौ पचास रुपये। और यहाँ पे, यहाँ पे रिसिप्ट नहीं आएगा, पेमेंट वाउचर आएगा क्योंकि हमने पैसा दिया है। ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी बिल कितना, चौदह सौ पचास रुपये, और क्रेडिट क्या होगा, कैश, क्योंकि रूल क्या कहता है, क्रेडिट वर्ड गोज आउट। तो नंबर है वन थर्टी एट, एंटर किया, फिनिश। फिर हम बात करते हैं पंद्रह तारीख की एंट्री की। तो मैं डेट पे गया और यहाँ से लेता हूँ डेट पंद्रह तारीख, और पंद्रह तारीख को क्या पे किया हमने, उन्नीस सौ रुपये चेक से पे किए हैं। क्यों, मोबाइल फ़ोन का बिल दिया है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन का बिल दिया है तो पेमेंट वोचर आ रखा है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन बिल लिया, उन्नीस सौ रुपये लिया, और यहाँ पे आ जाएगा एस बी आई, क्योंकि मैंने पेमेंट दी है किससे, चेक से, और चेक होता है किसका, बैंक का। तो यहाँ कितने का नंबर क्या है, one thirty nine, one thirty nine enter किया एंड फिनिश। ये होगी पंद्रह मार्च की एंट्री। फिर हम बात करते हैं बीस तारीख की एंट्री। बीस तारीख मैंने डेट ले ली और बीस तारीख को क्या कह रहा है कि हमें इनवॉइस रिसीव हुआ है ग्लोबल हाउस से ऑन चौबीस फरवरी। The invoice received, not receive, received, जो हमें रिसीव हुआ था ग्लोबल हाउस से ऑन फरवरी चौबीस, चौबीस फरवरी को हमें रिसीव हुआ था ग्लोबल हाउस से बिल, जिसके अंदर एक एरर पाया गया कैलकुलेशन के अंदर, और देखा गया क्या कि वो ओवर वैल्यू थी छः सौ रुपये से। ओवर वैल्यू मीन्स कि छः सौ रुपये ज़्यादा थी। अब यहाँ पे देखिए क्या है कि एडजस्टमेंट एंट्री आएगी, क्योंकि हम चौबीस तारीख को फरवरी के महीने में पहले हमने कोई स्टेशनरी खरीदी होगी ग्लोबल हाउस से, वो कितने की थी हमें नहीं पता, ठीक है, हमें देखना पड़ेगा। तो अगर हमें चेक करना हो कितने का था तो हम क्या करेंगे, टैली में जाके चेक कर सकते हैं डे बुक में। तो मैं यहाँ पे कहाँ गया, मैं डिस्प्ले में गया, डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के अंदर, और डे बुक में गया, और यहाँ पे डेट क्या बता रहा था, चौबीस फरवरी। ये देखिए स्टेशनरी कंज्यूमेबल कितने का था, चौबीस चौहत्तर सौ रुपये का था। तो इसमें ओवर वैल्यू पाया गया, मतलब कि छः सौ रुपये ज़्यादा थे।
अब ज़्यादा थे तो मुझे इसको ठीक करना है, तो मैं क्या करूँगा, जर्नल एंट्री पास करूँगा for the sake of adjustment. तो जब मेरे पास स्टेशनरी आई थी तो मैंने डेबिट किया था, अब मुझे कम करनी पड़ेगी तो क्रेडिट करूँगा। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, डेबिट आ रहा है, तो डेबिट किसको करूँगा मैं, ग्लोबल हाउस करूँगा। कितना आ रहा है, चौहत्तर सौ रुपये, छः सौ रुपये मैं कर दूंगा इसके कम, तो कितने रह गए, अगेंस्ट रेफरेंस करूँगा, ये इसका बिल नंबर है, तो उसके रह जाएंगे कितने, सिक्सटी एट हंड्रेड। और क्रेडिट में क्या होगा, स्टेशनरी, कि मेरे पास से स्टेशनरी चली गई, तो स्टेशनरी रहेगी मेरे पास कितनी, छब्बीस हज़ार नौ सौ रुपये की, जबकि पहले छः सौ रुपये बढ़कर आ रही थी। मैं यहाँ पे करता हूँ एंटर, और नंबर क्या है इसका, one forty number, and enter and finish. फिर हम बात करते हैं क्या कि कन्वेंस बिल रीएम्बर्स किया, तो कन्वेंस बिल पे किया कितने का, नौ सौ पचास रुपये का कैश, इक्कीस तारीख की एंट्री है, तो यहाँ पे आएगा पेमेंट, और वाउचर कौन सा आएगा, सॉरी लेजर कौन सा आएगा, कन्वेंस बिल आ, कितना, नौ सौ रुपये का, और बाय कैश, और ये नौ सौ पचास का, सॉरी नॉट नौ सौ का, नौ सौ पचास रुपये का है। तो उसको ठीक करो, बैक स्पेस करके यहाँ डाल दो नौ सौ पचास रुपये, और यहाँ पे आ जाएगा आपका नंबर, नंबर क्या है वन फोर्टी वन, इक्कीस तारीख की एंट्री एंड फिनिश। अब एक चीज़ मैंने गलती करी यहाँ पे क्या कि I think मैं सारी एंट्री फेब के अंदर करी जा रहा हूँ। मैं एक बार चेक करता हूँ डिस्प्ले मोर रिपोर्ट के अंदर डे बुक में जाके, हाँ देखिए मैंने ये फेब के अंदर कर दी। ये फेब के अंदर क्यों हुई, क्योंकि मैंने अभी चेक किया था ना, चेक उसको देखने के लिए कि ओवर वैल्यू कहाँ पे थी। तो मैं एक काम करता हूँ, एक दो से लेके अट्ठाईस दो तक सारी एंट्री चेक करता हूँ। तो इसमें से जो एंट्री गई होंगी, छः सौ रुपये की एंट्री की थी, तो ये एंट्री कब होनी थी हमारी, छः सौ रुपये वाली, ये होनी थी बीस मार्च को। तो इसको डेट को चेंज कर दो, यहाँ पे बीस मार्च कर दो और कंट्रोल ए कर दो, ये फाइल सेव, ये आपका सेव हो जाएगा। फिर आपका था कन्वेंस बिल, कन्वेंस बिल यहाँ भी आ रखा है और यहाँ भी आ रखा है नौ सौ पचास रुपये। तो ये हमारा इस महीने का है, इक्कीस फरवरी का, ये इक्कीस, ये मार्च में आना था, ये फेब में चला गया। डेट चेंज करो, यहाँ पे करो इक्कीस तीन और कंट्रोल ए करके बाहर आ जाओ। फिर इसी तरह जो है हमारा इलेक्ट्रिसिटी बिल, मोबाइल का फ़ोन बिल अब सही है आई थिंक। तो एक काम करते हैं, मैं डे बुक खोलता हूँ और पीरियड लेता हूँ एक मार्च से लेके इक्कीस मार्च तक। तो मेरी एंट्री कितनी हुई है, तीन पाँच आठ दस, चेक कर लेते हैं एक बार, तीन पाँच आठ दस, उसके बाद बारह पंद्रह बीस इक्कीस, उसके बाद बारह पंद्रह बीस इक्कीस, इक्कीस की एंट्री लास्ट मेरी है कितने की, नौ सौ पचास रुपये की। तो ऐसे मैं इसको चेक भी कर सकता हूँ। इसके बाद हम बात करते हैं क्या, इक्कीस तारीख की एंट्री और है, वो क्या है कि हमने सिक्सटी एट हंड्रेड का चेक पे कर दिया ग्लोबल हाउस को, ठीक है। तो मैं जाता हूँ यहाँ पे वाउचर पे और इक्कीस तारीख लेता हूँ, पेमेंट करता हूँ किसको, ग्लोबल हाउस, और कितना अमाउंट दिया, सिक्सटी एट हंड्रेड, पूरा पूरा अमाउंट आ गया अगेंस्ट रेफरेंस, ओके। और यहाँ पे मेरे पास गया बैंक, चेक का नंबर पता है डाल दो, नहीं तो छोड़ सकते हो। और यहाँ पे नंबर कितना आएगा इसका, one forty two number and finish. और लास्ट एंट्री आ रही है क्या कि हमने मिस्टर मोहन ने विड्रॉ करी है पैंसठ सौ रुपये ड्राइंग, तो विड्रॉ किया पर्सनल यूज़ के लिए, तो ड्राइंग है उसकी, तो पेमेंट है कंपनी की, तो डेट आएगी पच्चीस तारीख।
और यहाँ पे आ जाएगा कितना ड्राइंग और अमाउंट कितना है छः हज़ार पाँच सौ रुपये, और पे कैसे किया है, कैश से पे किया है, ठीक है। और 143 एंट्री ये हो गई एंड फिनिश। तो ये मेरी मार्च तक की एंट्री हो गई। अब ये क्या बता रहा है कि note for final balances of trial balance we need to pass the provision, depreciation and prepaid adjustment entry which will separately send to you in study material. अब अगर हम बात करें ट्रायल बैलेंस की तो हमारा आंसर आ रहा है 1109199। तो अभी हमारा आंसर नहीं मैच करेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ क्यों। देखिए यहाँ पे आ रहा है नौ लाख नौ सौ रुपये, जबकि आना चाहिए ग्यारह लाख नौ हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये। तो ये कब आएगा? जब मैं ये वाली एंट्री पास कर दूंगा। तो जैसे मैंने स्टार्ट किया था, शुरू करने से पहले बताया था आपको कि अगर तो वीडियो 10-15 मिनट के अंदर अंदर हो गई तो मैं उसकी एंट्री को भी साथ में ले लूँगा, नहीं तो इसको मैं डालूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बट लकीली अभी हुआ है 10 मिनट और मैं इसको कर सकता हूँ, वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होगी। तो बने रहें और स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी एडजस्टमेंट एंट्री, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम बात करते हैं पहले क्या कि मैं इसको करता हूँ बंद और इसको ऑन करता हूँ एडजस्टमेंट को। तो ये मेरी एडजस्टमेंट एंट्रीज हैं। तो बेसिकली होता क्या है, प्रोविज़न एंट्री, डेप्रिसिएशन एंट्री और एडजस्टमेंट एंट्री, ये सभी जो है हमारी ये होती है थर्टी फर्स्ट मार्च को। और इसका बेसिकली पर्पस क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमारा बिजली का बिल है, तो हमें पता है कि अकाउंट क्लोज होने हैं हमारे थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो क्या बिजली का बिल जो आता है डिपार्टमेंट हमारे को थर्टी फर्स्ट मार्च को जनरेट कर देता है? नहीं। इसी तरह कई बार हम रेंट पे करते हैं हम लोग बाद में, एक तो होता है कि हमने पहले ही पे कर दिया एडवांस, एक होता है हम बाद में पे करते हैं। तो जो मार्च का किराया है क्या हम थर्टी फर्स्ट मार्च को पे करेंगे? नहीं, हम उसको अप्रैल में पे करेंगे। अप्रैल कब पे करेंगे? वो मई में पे करेंगे। ऐसे सैलरी होती है स्टाफ की, तो स्टाफ की सैलरी पूरे मंथ की कब पे करेंगे? नेक्स्ट मंथ की न्यू डेट्स के अंदर करेंगे। तो वो जो खर्चे हैं, खर्चों को बिल्डअप करने के लिए, खर्चों को बढ़ाने के लिए हम उसको खर्चे बुक कर लेते हैं, बट एक्चुअल में देते नहीं हैं। हम ये कह देते हैं कि हमें देने हैं, हमारे पेबल हैं। तो जिनको पैसा देना होता है उनका खर्चा हम पहले से बुक कर लेंगे, लेकिन देंगे बाद में। इसी तरह अगर मैंने पैसे किसी से लेने हैं तो इनकम को मैंने क्रिएट कर लिया और साथ में मैंने मेंशन कर दिया कि अभी आए नहीं है, अभी आने हैं, तो इसको बोलते हैं प्रोविज़न एंट्रीज। दूसरा बात क्या होती है कि डेप्रिसिएशन, जितने भी मेरे एसेट्स हैं तो उनकी वैल्यू भी कम होएंगी। अब यहाँ पे अगर हम एंट्री की बात करेंगे तो यहाँ आपको पूरी एंट्री देखने को मिलेगी, बट हम इसके ऊपर बात ही नहीं करेंगे, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा सिंपल तरीके से कि अगर एंट्री तो पता सामने लिखी हुई है, मैं फिगर डाल दूंगा तो आ जाएगा, बट हम कैसे कंप्यूट करेंगे ये क्वेश्चन है। तो इस अब थोड़ी वीडियो लंबी होने वाली है और आप इसको बिना स्किप करे देखेगा ताकि आपको एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा अकाउंटिंग के लिए। और फिर कहूँगा आपको कि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो हम बात करते हैं क्या, जो मैं कह रहा था आपको बैलेंस शीट की नहीं, मैं कह रहा था आपको डेप्रिसिएशन की, जब आएगी तब बात करेंगे, फिलहाल हम इनकी एंट्री करते हैं पहले। तो इकतीस तीन को मुझे एक प्रोविज़न मेड करना है कि आप बीस हज़ार रुपये का as consulting revenue from Forexi marketing solution, मतलब फॉरेक्सी मार्केटिंग सॉल्यूशन से मुझे पैसा आना है against the consulting consulting revenue. तो इक्कीस मार्च की एंट्री करनी है तो ठीक है, मैं यहाँ पे टैली पे जाता हूँ और इक्कीस मार्च की एंट्री कर देता हूँ। वाउचर पे गया और डेट लेता हूँ थर्टी फर्स्ट March. अब यहाँ पे लूँगा मैं वाउचर कौन सा, जनरल। अब मुझे पैसा आना है, किससे आना है, फॉरेक्सी मार्केटिंग से आना है। तो मैं यहाँ पे लेजर करूँगा क्रिएट और पार्टी का नाम दूंगा फॉरेक्सी मार्केटिंग सॉल्यूशन, जो कि मेरा बनेगा अंडर किसके, सन्ड्री डेटर के। एंटर करता हूँ, against bill by bill yes कर दीजिए, ओके। कितना अमाउंट आना है, मेरे को बीस हज़ार रुपये आना है। न्यू रेफरेंस ऑटोमेटिक नंबर आ जाएगा और हम कर देंगे क्या, consulting revenue credit, enter and finish. तो मेरी पहली एंट्री हो गई जिसके अंदर मैंने इनकम क्रिएट कर दी है कितने की, बीस हज़ार रुपये की, लेकिन अभी आए नहीं, आने हैं। तो अगर आप यहाँ पे चेक करेंगे ना जाके बैलेंस शीट, तो आपको दिखाएगा कि वो आपके डेटर्स खड़े हो गए हैं। अब डेटर बत्तीस हज़ार पाँच सौ के आ रहे हैं, बट मेरे तो कितने थे, बीस हज़ार रुपये के थे। जब मैं एंटर करूँगा तो बताएगा कि बारह पाँच सौ मेरे को ग्रूव से लेने हैं और बीस हज़ार मेरे को लेने हैं फॉरेक्सी मार्केटिंग से, जो मैंने अभी अभी एंट्री करी है, ठीक है। वो सब उसका इफेक्ट आपको दिखाई देगा। फिर चलते हैं अगले वाउचर के अंदर, जो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि मैंने रेंट का प्रोविज़न मेड करना है, मतलब रेंट मैंने दिया नहीं है बट खर्चा बुक करना है। अब रेंट कितना हमारा, पच्चीस सौ रुपये है, तो मैं क्या एंट्री करूँगा उसकी, मैं डेट तो वही रहेगी मेरी, मैं यहाँ पे ऑफिस का जो रेंट है उसको मैं डाल दूंगा कितने से, पच्चीस सौ रुपये से। तो मेरा खर्चा कितना है अभी तक मैंने सत्ताईस हज़ार पाँच सौ दे चुका हूँ, पच्चीस सौ मैंने और बुक कर दिया तो मेरा कितना हो गया, तीस हज़ार रुपये हो गया। अब तीस हज़ार मेरा बुक हो गया, लेकिन मैंने अभी दिया नहीं, अब मैंने देना है, ठीक है, अब देना है ना, तो मैं यहाँ पे एक लेजर बनाऊंगा अंडर प्रोविज़न, कौन सा, रेंट पेबल, जो कि मेरा बनेगा किसके अंडर, अंडर प्रोविज़न के। तो मैं यहाँ पे प्रोविज़न क्रिएट कर रहा हूँ कि मुझे रेंट को पे करना है, ठीक है, आने वाले नेक्स्ट Financial Year के अंदर। GST एप्लीकेबल है, नो, not at all. और मैंने यहाँ पे एंट्री की, नंबर आपको डालना है, नंबर तो इसमें I think इसको मैं कर देता हूँ बंद, नंबर है इसका है 145, ठीक है, मैं डाल देता हूँ नंबर 145 एंड एंटर। फिर हम बात करते हैं क्या कि हमने सैलरी का भी प्रोविज़न मेड करना है। अब सैलरी कितनी है, बारह हज़ार रुपये, बट दी तो नहीं है, तो फिर हम पेबल डाल देंगे इसको, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, स्टाफ सैलरी, अभी सैलरी कितनी दी है हमने, एक लाख छब्बीस छः सौ पचास, तो मैं यहाँ पे करता हूँ बारह हज़ार। जैसे ही मैं बारह एंटर करूँगा तो यहाँ पे बारह ऐड हो जाएंगे, तो कितना हो जाएगा one thirty eight six fifty. और यहाँ पे क्या बनेगा, सैलरी पेबल, जो कि मेरा बनेगा अंडर किसके, प्रोविज़न के। और एंट्री नंबर यहाँ पे क्या आ जाएगा, 146। मैं लेता हूँ यहाँ पे 146, एंटर करता हूँ एंड फिनिश। फिर हम बात करते हैं क्या कि ऑफिस मेंटेनेंस चार्जेस दिए हैं सात सौ पचास रुपये के, दिए नहीं है, प्रोविज़न मेड करनी है किसकी, ऑफिस मेंटेनेंस चार्जेस की। तो हम पहले खर्चा बुक कर लेंगे, ऑफिस मेंटेनेंस चार्जेस कितने का अमाउंट है, सात सौ पचास रुपये का है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू क्रिएट करके यही लेजर बन जाएगा, ऑफिस मेंटेनेंस पेबल, जो कि बनेगा अंडर प्रोविज़न के, कंट्रोल ए किया और यहाँ पे नंबर एंटर किया, नंबर क्या है 147, एंटर एंड फिनिश। तो ये मेरी थर्टी फर्स्ट March की जो है चार एंट्री मैंने पास कर ली है। अब हम बात करते हैं क्या कि सोलह सौ नब्बे रुपये का प्रोविज़न मेड करना है हमने मोबाइल फ़ोन बिल का, ठीक है। तो यहाँ पे लेता हूँ मोबाइल फ़ोन बिल, कितने का अमाउंट है, सोलह सौ नब्बे रुपये का, और यहाँ पे लेजर बनेगा क्या, मोबाइल फ़ोन बिल पेबल जो कि बनेगा अंडर प्रोविज़न के सोलह सौ नब्बे रुपये का, और यहाँ पे क्या है वन फोर्टी एट नंबर उसका आ जाएगा वाउचर नंबर एंड फिनिश। फिर हम बात करते हैं कन्वेंस बिल की, कितना है आपका तेरह सौ रुपये का, ये भी हमारा क्या है प्रोविज़न क्रिएट होगा तेरह सौ रुपये का। तो यहाँ पे लेता हूँ क्या कन्वेंस तेरह सौ रुपये और क्रेडिट में क्या होगा टू कन्वेंस पेबल जो कि बनेगा अंडर प्रोविज़न के तेरह सौ रुपये, और एंट्री यहाँ पे क्या आएगी हमारी वन फोर्टी नाइन। एंटर करता हूँ एंड फिनिश। फिर हम बात करते हैं क्या कि राज ट्रैवल से हमें इनवॉइस रिसीव हुआ है इतने रुपए का और इसका भी हमें प्रोविज़न क्रिएट करना है, ठीक है। आ, ये जो बिल था ये बिल था March चौबीस का, यहाँ पे मिस्टेक है तो यहाँ पे इक्कीस के जगह पे आप दो हज़ार चौबीस कर लीजिएगा। तो हमारे जो बिल है वो कैब हायरिंग का है इतना और टूर का है इतना। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कैब हायरिंग चार्जेस को मैं डाल देता हूँ। कितना आ रहा है मेरा कैब हायरिंग चार्जेस, ये आ रहा है उनतीस सौ रुपये। और फिर एक खर्चा डेबिट मैं और करूँगा, वो कौन सा करूँगा, आउट स्टेशन टूर, ये मेरा आ रहा है कितने का सैंतीस सौ रुपये। टोटल हो गया मेरा छियासठ सौ रुपये। और राज ट्रैवल कर देंगे क्रेडिट, ये मेरा पहले से बना हुआ है। या फिर आप कर सकते हैं क्या राज ट्रैवल पेबल, मैं यहाँ पे करता हूँ क्या ऑल्ट सी के साथ Raj travels payable under provision के, ठीक है, आप ऐसा भी कर सकते हैं। तो सन्ड्री क्रेडिटर हो वो भी लाइबिलिटीज़ है हमारी और पेबल जो है हमारे वो भी लाइबिलिटीज़ है हमारी, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। फिर हम बात करते हैं आठ सौ सत्तर रुपये का बिजली का बिल, इसका भी हमने प्रोविज़न मेड करना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ इलेक्ट्रिसिटी बिल, और कितना अमाउंट आया है आठ सौ सत्तर रुपये, और मैंने दिया कुछ नहीं बट देना है, तो किसको देना है, मैं खर्चा बुक कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं इसका प्रोविज़न क्रिएट कर दूँगा। तो मैंने क्या लिखा इलेक्ट्रिसिटी बिल पेबल, जो कि बनेगा अंडर प्रोविज़न के, ठीक है। और एंट्री नंबर यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका 151। तो अभी तक जो है हमने 151 एंट्री पास कर ली है और वीडियो बनी है अठारह मिनट की। अब हम मुद्दे की बात पे आते हैं क्या कि डेप्रिसिएशन निकालनी है हमने। अब बेसिकली समझते हैं होता क्या है। हम जब भी कोई एसेट लेते हैं, कार, स्कूटर, बाइक, बिल्डिंग, मान लो उसकी वैल्यू दस लाख है, पाँच लाख है, चार लाख है, तो वैल्यू अगर बढ़ती है तो उसको बोलते हैं एप्रिसिएशन, वैल्यू अगर घटती है तो बोलते हैं डेप्रिसिएशन। तो जो मैंने अपने एसेट लगाए हैं, जो मैंने एसेट खरीदे हैं, जैसे कंप्यूटर है, लैपटॉप है, फर्नीचर है, उनकी कोई ना कोई वैल्यू तो है ना। मतलब जब भी मैं उसको बेचूंगा तो पाँच सात हज़ार पचास हज़ार कुछ ना कुछ तो मेरे को दे के जाएगा, अगर मैं लिया हुआ मैंने दो तीन पचास लाख रुपए का आसपास। तो तो जिसकी इसी की वैल्यू होती है उसको बोलते हैं फिक्स्ड एसेट्स। तो उनकी कोई ना कोई वैल्यू भी होती है जो कि हर साल डेप्रिशिएट होती है। तो मान लो अगर मैंने कंप्यूटर लगाए थे पाँच लाख रुपए के, लेकिन अभी at the end of the financial year उसकी वैल्यू रहेगी चार लाख रुपए, तो एक लाख रुपए कहाँ गया?
वो हमारा हो गया खर्चा, उसको खर्चा मानेंगे। तो खर्चा अगर आएगा उससे क्या बेनिफिट होगा हमारा? उसका बेनिफिट ये होगा कि ट्रायल बैलेंस के अंदर जो हेड होता है प्रॉफिट लॉस अकाउंट, वो प्रॉफिट हमारा कम शो होगा। कहाँ पे हमारा प्रॉफिट अगर मान लो इन शो हो रहा है हमारा दो लाख रुपए खर्चे निकालने के बाद, तो अगर हमारा एक लाख रुपये खर्चा बढ़ गया डेप्रिसिएशन का, तो फिर हमारा प्रॉफिट भी एक लाख रुपये रह जाएगा। तो टैक्स जो हमारा पे होगा वो एक लाख के ऊपर होगा। तो ये कुछ बेनिफिट्स रहते हैं, जब आप और डिटेल में जाएंगे तो आपको बेहतर समझ में आएगा। कुल मिला के हम यहाँ पे क्या है, हम लोग को खर्चा क्रिएट करना है, डेप्रिसिएशन क्रिएट करनी है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्रिएट करनी कैसी है, हम इस चीज़ को एक मिनट के लिए भूल जाते हैं। और मैं क्या करता हूँ, सीधा हम जाएंगे बैलेंस शीट पे, डिटेल निकालेंगे ऑल्ट एफ वन के साथ। तो ये देखिए ये सारे एसेट्स आ रहे हैं। ये मैंने सेलेक्ट कैसे किए, मैंने किए शिफ्ट के साथ, ठीक है। टोटल वैल्यू है पचानवे हज़ार पाँच सौ रुपये। अब इनकी वैल्यू अलग अलग है, तो अब एसी की डेप्रिसिएशन अमाउंट क्या होगा ये देखना पड़ेगा। तो अगर मैं इसको एक बार एंटर करूं तो ये हमने कब खरीदा था, ये हमने खरीदा था अप्रैल के महीने में, ठीक है। और मैं यहाँ पे करता हूँ एंटर, और ये डेट क्या थी हमारी, ये थी पंद्रह तारीख की। तो मैं काम करता हूँ पंद्रह अप्रैल की मैं एंट्री को ओपन कर लेता हूँ, सो डैट कि आपको पंद्रह अप्रैल की एंट्री से देखने को मिल जाए कि हाँ मैं किसकी बात कर रहा हूँ। ये देखिए हमने एसेट कुछ लिए थे पंद्रह तारीख को, हमने लिया था सेलफोन, कितने का लिया था, छः हज़ार रुपये का लिया था, जिसकी लाइफ थी पाँच साल। अब पाँच साल लाइफ थी, उसका मतलब क्या है कि आप डिवाइड कर दो पाँच से, तो छः हज़ार को जब डिवाइड करेंगे पाँच से तो आंसर कितना आएगा, बारह सौ रुपये। तो बारह सौ रुपये जो है हमने एक साल की डेप्रिसिएशन निकाली, लेकिन हमने यूज़ कितना किया, आप देखो तीन सौ पैंसठ दिन साल के अंदर होते हैं, हमने एंट्री की पंद्रह तारीख से, पंद्रह तारीख को, तो हमने चौदह दिन जो है, सॉरी पंद्रह दिन जो है हमने कम यूज़ किया है, तो तीन सौ पैंसठ में से पंद्रह दिन निकाल दो तो कितने बचे आपके, जितने बचे हैं उतने निकालेंगे। तो यहाँ पे ये वही चीज़ बता रहा है आपको। अगर मैं आपको टेबल दिखाऊं कि सेल फोन की बात करते हैं तो पंद्रह दिन, पंद्रह तारीख को जब लिया था हमने तो साल की जो वैल्यू थी वो बारह हज़ार रुपये आई। अब क्योंकि तीन सौ पैंसठ में से हम लेस करेंगे पंद्रह दिन तो कितना आ गया, तीन सौ इक्यावन दिन। तीन सौ इक्यावन दिन की हमें एक्चुअल में निकालनी है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ कैलकुलेटर को ओपन। तो अगर आप देखेंगे कि अगर साल की डेप्रिसिएशन मेरी बारह सौ रुपये है, मेरे को निकालनी है तीन सौ इक्यावन दिन की, और साल में दिन होते हैं तीन सौ पैंसठ, तो मैं डिवाइड करूँगा तीन सौ पैंसठ से, तो मेरा जो खर्चा आएगा वो कितना आएगा, ग्यारह सौ तिरपन पॉइंट नौ, विच मीन्स ग्यारह सौ चौवन रुपये। तो ग्यारह सौ चौवन रुपये ये मेरा बिल्कुल एक्यूरेट आ गया। फिर हम बात करते हैं कंप्यूटर की। तो कंप्यूटर की बात करेंगे तो कंप्यूटर लिया था मैंने पंद्रह तारीख को ही, और सॉरी कंप्यूटर लिया था मैंने दो तारीख को बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये का। वो क्या कह रहा है, उसकी लाइफ जो है चार साल की है। अब चार साल की लाइफ है तो आप देखिए कि बाईस हज़ार पाँच सौ का कंप्यूटर था, चार साल की लाइफ है तो हुआ छप्पन सौ पच्चीस रुपये। हमने एंट्री कब की, दो तारीखों की, तो हमने यूज़ एक दिन कम किया है, तो विच मीन्स कि मल्टीप्लाई बाय तीन सौ चौंसठ डिवाइड बाय तीन सौ पैंसठ जो साल में दिन होते हैं, तो कितना आया छप्पन सौ नौ पॉइंट पाँच, तो विच मीन्स छप्पन सौ दस रुपये हो गया। तो अगर हम यहाँ पे चेक करेंगे तो कितना आ रहा है, छप्पन सौ दस रुपये।
ये निकाल ली हमने। फिर हम बात करते हैं फर्नीचर की। तो फर्नीचर में हमारा प्रोविज़न क्या था, हम देखते हैं फर्नीचर का लिखा हुआ है उसकी लाइफ है तीन साल, ठीक है, बीस हज़ार की वैल्यू है, तीन साल की लाइफ है, तो हम क्या करेंगे twenty thousand divide by three, तो ये साल की हो गई और हमें निकालनी है पंद्रह दिन कम की, मतलब तीन सौ आपके हो गए इक्यावन दिन की, into three fifty one divide by three sixty five, तो ये आपकी आ गई चौंसठ सौ दस रुपये पॉइंट नौ, विच मीन्स चौंसठ सौ, नहीं गलत हो गया, चौबीस सौ रुपये आ रहा है फर्नीचर की वैल्यू। ओके देखिए यहाँ पे अब आठ लाइफ लिखी हुई है, यहाँ पे तो ये तीन है, अब यहाँ पे तीन है कि आठ है मुझे पता नहीं, मेरे ख्याल से फर्नीचर शायद आई थिंक आठ साल का हो सकता है। हम एक काम करते हैं, इसको अब चेक करना पड़ेगा एक्चुअल में ट्रायल बैलेंस के साथ। अब वो चेक कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ, ये भी आपको सीखने को मिलेगा। तो हम जाते हैं मार्च के एडजस्टमेंट महीने में, तो अगर ये वैल्यू चौदह चार सौ एक आ रही है तो ठीक है, चौदह चार सौ एक आ रही है ना, तो इतना ही आना चाहिए। तो हम पहले करते हैं कंप्यूट ये देखते हुए कि एक्चुअल में अगर मेरी वैल्यू बीस हज़ार है तो बीस हज़ार को मैं डिवाइड करता हूँ आठ से, क्योंकि लाइफ की लाइफ आठ साल की है, तो पच्चीस सौ रुपये साल का हो गया, और पच्चीस सौ को मल्टीप्लाई करूँगा मैं तीन सौ इक्यावन से, क्योंकि मैंने डे पंद्रह यूज़ कम किए हैं, और बटे करूँगा तीन सौ पैंसठ, तो कितना हो गया मेरा चौबीस सौ पाँच रुपये, चौबीस सौ चार रुपये। हाँ बिल्कुल सही आ रहा है। तो ये जो लाइफ इसकी है ना, ये आठ साल की ही है। अप्रैल मंथ के अंदर जो हमने तीन लिखा हुआ है, यहाँ तीन नहीं, यहाँ पे आठ आएगा, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। फिर हम बात करते हैं एसी की। अब एसी की लाइफ कितनी है, बीस हज़ार, और दस साल की लाइफ है उसकी, बीस हज़ार वैल्यू है, तो कितना हो गया दो हज़ार रुपये साल का हो गया। अब दो हज़ार रुपये साल का हो गया तो हम लोग फिर यहाँ पे क्या करने वाले हैं, ये आपका आया दो हज़ार रुपये मल्टीप्लाई बाय तीन सौ इक्यावन डिवाइड बाय तीन सौ पैंसठ, तो आप देखेंगे ये आया आपका उन्नीस सौ तेईस रुपये। तो चेक करते हैं कितना ही आ रहा है, उन्नीस सौ तेईस रुपये। नहीं, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, एसी की। अब यहाँ पे एसी की लाइफ आ रही है छः साल और यहाँ पे आ रही है एसी की लाइफ दस साल, तो यहाँ पे भी गड़बड़ है, ठीक है। अब इसको भी हम इसको ठीक करेंगे अप्रैल के मंथ में। आप इसको दस साल की जगह छः साल मान लीजिएगा, यहाँ पे it needs to be correct, है ना। तो सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस कि आपको सामना करना पड़ा है प्रॉब्लम का, बट यहाँ पे हम लोग निकालना भी सीखेंगे कि एक्चुअली एरर किस तरह से आते हैं। तो अगर उसकी लाइफ छः साल की थी तो बीस हज़ार को मैं डिवाइड करता हूँ छः से, तो मेरा बना इतना, और इंटू करता हूँ तीन सौ इक्यावन बटे तीन सौ पैंसठ, तो मेरी वैल्यू आई बत्तीस सौ पाँच रुपये। तो चेक करता हूँ कितनी वैल्यू आ रही है, बत्तीस सौ पाँच रुपये, बिल्कुल सही है। और फिटिंग की बात कर रहा हूँ तो फिटिंग दस आ, साल की आ रही है, और यहाँ पे कितना लिखा हुआ है एसी की फिटिंग यहाँ पे लिखी हुई है पंद्रह साल की, जबकि यहाँ पे बता रहा है कितने की, दस साल की। तो यहाँ भी करेक्शन है, इसको भी आप ठीक कर लीजिए फर्नीचर में कि आपका जो है फर्नीचर इलेक्ट्रिकल फिटिंग वो आपकी दस साल की है और यहाँ पे जो कितनी आ रही है वो आपकी पंद्रह साल की आ रही है। तो इसको हम ठीक कर लीजिए। तो अब इसको निकालते हैं तो कैसे आ रहा है कि पंद्रह हज़ार की वैल्यू थी, दस साल की लाइफ थी, साल की कितनी बनी पंद्रह सौ रुपये। तो पंद्रह सौ को मल्टीप्लाई किया तीन सौ इक्यावन से बटा तीन सौ पैंसठ, तो कितना आ गया चौदह सौ बयालीस रुपये। इसी तरह से हम निकालेंगे किसकी, ऑफिस इक्विपमेंट की। देखिए आप तो एक दो तीन चार पाँच और छः, छः निकल गए। टैली खोल के देखिए आप और जाइए बैलेंस शीट में तो आप देखेंगे वहाँ भी छः ही हेड होंगे। ये देखिए पहले मैं सारे डिसलेक्ट कर लेता हूँ। अब करता हूँ पहले एसी पे जाके स्पेस एक दो तीन चार पाँच छः, इन सबकी निकल गई वैल्यू। अब जब मैं उसको डालूंगा ना डेप्रिसिएशन को, तो उसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगी और उसके बाद टोटल ये भी कम हो जाएंगी। तो डालते हैं कैसे, अब मैं चाहूँ अलग अलग तो भी कर सकता हूँ, इकट्ठा करना चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ। तो पहले आप क्या कीजिए, इसको एक्सेल में एंट्री कर लीजिए। तो मान लो एक्सेल की एंट्री हमने यहाँ पे कर ली, अब बस हमने एंट्री को उठाना है और वहाँ पे डाल देना है। कैसे डालते हैं देखते हैं एक बार। मैं जाता हूँ यहाँ पे एफ सेवन जनरल और सबसे पहले बना खर्चा, ऑल्ट सी किया मैंने, तो मैंने लिया यहाँ पे डेप्रीशिएशन जो मेरा बनेगा अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंस के, कंट्रोल ए किया। अब कितना अमाउंट आ रहा है मैं एक साथ इकट्ठा बुक कर देता हूँ, चौदह हज़ार चार सौ एक क्रेडिट। अब क्रेडिट क्या हो रहा है, अब ये सारे होंगे एक एक करके, ठीक है। तो पहले क्या आएगा, कंप्यूटर आया कितने का, छप्पन दस रुपये, तो मैंने यहाँ पे किया कंप्यूटर, कितना आया छप्पन सौ दस रुपये। फिर किया क्रेडिट। अगला कौन सा आएगा, सेलफोन। सेलफोन कितने का है, ये आपका है ग्यारह सौ चौवन रुपये का, सेलफोन ग्यारह सौ चौवन रुपये का। इसके बाद फिर आ रहा है आपका फर्नीचर, फर्नीचर कितने का आ रहा है, चौबीस सौ चार रुपये का, ओके। फिर क्रेडिट। उसके बाद क्या आ रहा है, एसी, एसी आ रहा है बत्तीस सौ पाँच रुपये का, एसी का यहाँ पे है एयर कंडीशनर बत्तीस सौ पाँच रुपये का। उसके बाद कौन सा बच्चा, इलेक्ट्रिकल फिटिंग, अब ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है चौदह सौ बयालीस रुपये का। उसके बाद फिर क्या बचा, ऑफिस इक्विपमेंट पाँच सौ छियासी रुपये के, ऑफिस इक्विपमेंट देखो ऑटोमेटिकली आ गया और ये सारा आपका वैल्यू ऑटोमेटिकली कंप्यूटर की, सेलफोन की, सबकी कम हो गई। तो ये नंबर हमारा कौन सा था एंट्री का, ये नंबर था हमारा एंट्री का, Adjustment Entries नहीं है, एंटर किया और फिनिश। अगर हम चेक करें अब जाके बैलेंस शीट में तो आप देखेंगे कि उनकी वैल्यू ऑटोमेटिकली कम हो गई। एंटर करेंगे, देखिए ये जब परचेज़ किया तब और जब ये एग्जिट कर रहे हैं ये तब, तो वैल्यू हमने कम कर दी है। अब हम बात करते हैं अगली एंट्री की।
अगली एंट्री क्या है, एडजस्टमेंट। अब ये हमारे कुछ खर्चे हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस। अब बात समझने की है कि हमने मैगजीन लिया था 6 जुलाई को, जिसके लिए हमने पैसा दिया था चौबीस सौ रुपये और उसका जो पीरियड था वो था 1 जुलाई से लेके 30 जून 25 तक। इसका मतलब है 23 से लेके 24, 24 से लेके 25। हमने 2 साल का दिया एडवांस 24 महीने का, लेकिन Financial year जो है हमारा वो है 23 और 24, which means इकतीस मार्च को ख़त्म हो जाएगा। तो आप देखो, काउंट करो, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 9 महीने का। तो अगर मैं 2400 को डिवाइड करूँ 24 से तो 100 रुपये पर मंथ हो गया। और मैंने मार्च तक का यूज़ किया कितना, नौ महीने का, तो नौ इंटू सौ, नौ सौ रुपये। तो नौ सौ रुपये जो मेरा खर्चा है ना वो इस साल का है, बाकी मेरा प्रीपेड है। तो अगर आप देखें चौबीस सौ रुपये का हमने अभी तक क्या ले रखा है, तो अगर आप चेक करेंगे जाके बैलेंस शीट में तो आप देखेंगे कि चौबीस सौ रुपये हमने ऑलरेडी बुक कर रखे हैं। कहाँ पे, यहाँ पे देखिए करंट एसेट में। तो अब ये जो एसेट हमारे चौबीस सौ रुपये आ रहे हैं ना, यहाँ पे शो करने चाहिए पंद्रह सौ रुपये। नौ सौ रुपये कहाँ जाएंगे, खर्चे में चले जाएंगे। तो वो कैसे होगा चलिए देखते हैं। मैं वाउचर पे किया और यहाँ पे खर्चा बुक करूँगा। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, लेजर बनाया मैगजीन एक्सपेंसेस, जो कि मेरा बनेगा इंटरेस्ट एक्सपेंस के कितना, नौ सौ रुपये का। और यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे इसको मैनेजमेंट कंसल्टेंट को, जो मेरा पहले हेड था मेरा, कौन सा, एसेट्स वाला। देखिए जैसे ही नौ सौ रुपये डाले उसकी वैल्यू पंद्रह सौ रुपये ऑटोमेटिकली आ गई। तो ये जो था हमारा ये चला गया प्रीपेड के अंदर। अब जब अगला Financial year आएगा तब हम एडजस्ट करेंगे बारह महीने का, कितना, सौ रुपये के हिसाब से बारह सौ रुपये। एंटर किया। उसके बाद इस तरह इंश्योरेंस है, हमने एक अगस्त को ली इंश्योरेंस बारह महीने के लिए किसी एसेट के ऊपर छः हज़ार रुपये दिए, तो छः हज़ार को डिवाइड किया बारह से तो कितना आ गया, पाँच सौ रुपये पर मंथ आ गया। हमने यूज़ किया है एक अगस्त से लेके इकतीस जुलाई नहीं बल्कि इकतीस मार्च तक, तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, आठ महीने हो गए। तो आठ सौ, आठ को गुना करेंगे पाँच सौ से कितना आएगा, चार हज़ार रुपये। तो चार हज़ार रुपये हमने बुक किया है। टोटल कितना शो कर रहा होगा, छः हज़ार कर रहा होगा। चेक करते हैं एक बार जाके बैलेंस शीट, तो आप देखेंगे यहाँ पे शो कर रहा है छः हज़ार रुपये। अब यहाँ पर शो कितना करना चाहिए, दो हज़ार रुपये, ठीक है। चार हज़ार हमारा खर्चा हो गया, वाउचर पे किया और मैं यहाँ पे लेता हूँ क्या, इंश्योरेंस, पहले क्रिएट लेजर करना पड़ेगा मुझे, इंश्योरेंस एक्सपेंसेस जो कि मेरा बनेगा इंडायरेक्ट के, कितना खर्चा हुआ मेरा चार हज़ार रुपये। क्रेडिट कहाँ से करेंगे, इंश्योरेंस ऑफ फिक्स एसेट्स, जहाँ पहले छः हज़ार थे, जैसे ही चार यहाँ क्रेडिट हुए तो कितना रह गया, दो हज़ार रुपये रह गए। कंट्रोल ए किया और यहाँ से बाहर। अब अगर हम चेक करेंगे बैलेंस शीट तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली ये भी कम हो गए। कैसे कम हो गए, जब परचेज़ किया था चौबीस सौ रुपये का था at the month of July और नौ सौ रुपये यहाँ पे कम हो गया। इसके बाद हम बात करते हैं क्या अदर एडजस्टमेंट एंट्रीज की। वो क्या कहती हैं कि हमें इनकम टैक्स डालना है कितना, सतारह सौ पचास रुपये का। अब इनकम टैक्स पे कर रहे हैं तो खर्चा है हमारा, अब खर्चे का प्रोविज़न डालना है हमने। अब प्रोविज़न डालना है तो ठीक है डाल दीजिए खर्चा मान के। तो यहाँ पे लेजर बनेगा क्या, इनकम टैक्स का, जो कि बनेगा इंडर इंटरेस्ट एक्सपेंस सत्रह हज़ार पाँच सौ और क्रेडिट में क्या आ जाएगा, सिंपल इनकम टैक्स पेबल। जैसे हमारी पहली एंट्री आई है, किसके अंडर आएंगी, ये प्रोविज़न के अंदर एंट्री आएंगी। कंट्रोल ए किया और बाहर सारा पाँच सौ की एंट्री ये मार्क हो गई। इसके बाद हम बात करते हैं closing stock of stationery consumable on thirty first March was पाँच हज़ार। अब देखा जो हमने यहाँ पे टैली में अगर हम देखेंगे प्रॉफिट लॉस अकाउंट में, तो हमने स्टेशनरी पे खर्चा बुक किया था कितना, छब्बीस हज़ार नौ सौ रुपये, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है कि पाँच हज़ार की स्टेशनरी जो है ना वो अनयूज्ड है, यूज़ नहीं करी, मतलब वो पैकिंग खुली ही नहीं, उसका स्टॉक आ गया पाँच हज़ार रुपये का। तो हम क्या करेंगे, स्टेशनरी में से लेस कर देंगे, मतलब इस अमाउंट से, किससे, इससे, ठीक है। तो मैं एंट्री करता हूँ, वाउचर पे जाता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे लेता हूँ क्या, पहले स्टेशनरी स्टॉक। तो लेजर बनाता हूँ यहाँ पे क्या, ऑल्ट सी करके स्टेशनरी स्टॉक, जो कि मेरा बनेगा किसके अंडर, करंट एसेट्स के अंदर, क्योंकि मेरा ये अनयूज्ड है। कितने का है, पाँच हज़ार रुपये का। और मैं एडजस्ट कहाँ से कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ स्टेशनरी कंज्यूमेबल से। तो छब्बीस नौ सौ में से पाँच हज़ार गए तो कितना रह गया, इक्कीस हज़ार नौ सौ। तो मतलब आप समझ रहे होंगे कि कैसे अमाउंट एडजस्ट हो रहा है ऑटोमेटिकली। और सारी प्रैक्टिकल एंट्री ये वो हैं जो हम एक्चुअल में कंपनी के अंदर करते हैं, बस आपको पता होना चाहिए कि मैं करना क्या है। उसके बाद transfer of withdrawal account to Mohan Sharma capital account. अब जितने भी उसने विड्रॉल किए हैं इसको ड्राइंग कहते हैं। तो अगर हम देखें जाके बैलेंस शीट में तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि उसकी जो ड्राइंग्स हैं अस्सी हज़ार पाँच सौ है। तो देखो यहाँ पे तो शो कर रहा है कितने, दो लाख उनहत्तर हज़ार रुपये। कैसे कि तीन पचास की कैपिटल है और अस्सी पाँच सौ वो ले चुका है। तो ये लेने के बाद ये आएगा। तो हमें क्या करना है, अमाउंट फाइनल करना है कि इसके जो कैपिटल है ना वो यही शो करे, ये जो ड्राइंग है ना अस्सी पाँच सौ की वो ख़त्म कर दे। वो कैसे होएगी चलिए देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, ड्राइंग्स को लिया, कितना अमाउंट शो कर रहा है अस्सी हज़ार पाँच सौ, ये डेबिट में आ रहा है तो इसको मुझे करना पड़ेगा क्रेडिट में। तो मैं यहाँ पे करता हूँ पहले कैपिटल अकाउंट। तो कैपिटल अकाउंट कहाँ से आएगा, मोहन शर्मा के नाम से आएगा। कितना था, अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये का। तो अस्सी हज़ार पाँच सौ लिए, तो देखिए ऑटोमेटिकली ये कम हो गया। और मुझे यहाँ से ड्राइंग कम करनी है तो ड्राइंग यहाँ पे जैसे ही करूँगा तो ड्राइंग भी यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगी। उसका मतलब क्या है, ड्राइंग कोई नहीं है। अब आप बात को समझो, जब पैसा लगाया था हमने तो हमने कैश अकाउंट डेबिट किया था, कैपिटल को क्रेडिट किया था कि कंपनी में पैसा आया तो कंपनी की लाइबिलिटी है। अब कंपनी को हमने क्या किया था, कैपिटल को क्रेडिट किया था। अब हम पैसा दे रहे हैं तो कैपिटल को क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, तभी वो उसका फ़र्क पड़ेगा, नहीं तो डबल हो जाएगा। एंटर करता हूँ, अस्सी हज़ार पाँच सौ ये हो गया। अब अगर हम जाके चेक करते हैं बैलेंस शीट तो आप देखेंगे यहाँ पे शो करेगा two sixty nine five hundred, जो अस्सी हज़ार पाँच सौ शो कर रहा था वो ख़त्म हो गया। इसके बाद बात करते हैं क्या, प्रॉफिट लॉस अकाउंट। जितना भी हमारा प्रॉफिट आ रहा है वो हमने मोहन शर्मा कैपिटल को ट्रांसफर कर देना है। अब देखिए कंपनी में प्रॉफिट आ रहा है तो कंपनी का प्रॉफिट आने के बाद चाहे पार्टनर हो चाहे प्रोवाइडर हो, उसके पास पूरा हक है कि या तो वो उस पूरे प्रॉफिट को विड्रॉ कर ले या फिर वो कैपिटल में री इन्वेस्ट कर ले। तो ये विड्रॉ नहीं कर रहा। अगर विड्रॉ करना होता तो फिर वो क्या करता, बताता हूँ आपको। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे एंट्री करनी होगी किसकी, जनरल वाउचर की। तो मैं जाता हूँ टैली में और यहाँ पे लेता हूँ वाउचर और मैं लेता हूँ यहाँ पे पास करता हूँ जनरल, और यहाँ पे क्या आएगा, प्रॉफिट लॉस अकाउंट। कितना आ रहा है यहाँ पे, दो लाख पच्चीस हज़ार फाइव एटी नाइन। तो मैंने यहाँ पे किया two lakh two two five five eight nine. पहले चेक कर लेता हूँ अपनी बुक के हिसाब से कि सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। प्रॉफिट, प्रॉफिट हमारा आ रहा था, देखिए, हाँ प्रॉफिट लॉस अकाउंट कितना आ रहा है, two two five five eight nine, ठीक है। तो ये मैंने लिखा और ऐसे ही करूँगा तो यहाँ पे अमाउंट ज़ीरो हो गया। तो अगर आप पैसा निकाल रहे हो तो यहाँ पे आप कैश कर सकते हो, ठीक है। पेमेंट अगर बैंक से जा रही है तो बैंक कर सकते हो, बट मैं री इन्वेस्ट कर रहा हूँ। अब री इन्वेस्ट कर रहा हूँ तो मैं कहाँ डालूंगा, अपने कैपिटल के अंदर। तो मैं यहाँ पे ले लूँगा मोहन शर्मा, तो उसके अंदर ये पैसा ट्रांसफ़र हो गया, कौन सा, प्रॉफिट लॉस अकाउंट का। तो दो ऑप्शन है कि आप विड्रॉ कर लो, चाहे आप निकाल, चाहे आप जमा करवा लो कैपिटल के अंदर। तो यहाँ पे कैपिटल में री इन्वेस्ट हुआ है, एंटर किया एंड फिनिश। अब अगर हम चेक करें अपना ट्रायल बैलेंस तो आप देखेंगे कि हमारा आंसर जो है पूरा मैच कर जाएगा। देखिए कितना आ रहा है, एक अप्रैल तेईस से इकतीस मार्च चौबीस तक, और कितना आ रहा है eleven zero nine one double nine, eleven zero nine one double nine. Expense की बात करेंगे तो तीन उनतालीस चार सौ ग्यारह, तीन उनतालीस चार सौ ग्यारह। इनकम की बात करेंगे तो पाँच लाख पैंसठ हज़ार, पाँच लाख पैंसठ हज़ार। एसेट्स की बात करेंगे तो चार तिरसठ एक सौ, चार तिरसठ एक सौ। इसमें कैश कितना है हमारा, तीन बत्तीस, तीन छब्बीस सात सौ, तीन छब्बीस सात सौ। बैंक कितना है छः सतासठ हज़ार चार सौ, सतासठ हज़ार चार सौ। और उसके बाद दो पंद्रह पाँच, उसके बाद दो पंद्रह पाँच, और ऊपर कितना है बत्तीस पाँच सौ के मेरे डेटर्स हैं, बत्तीस पाँच सौ के डेटर्स हैं, और अट्ठाईस हज़ार का मेरा क्या है, डिपॉजिट एसेट्स हैं, डिपॉजिट एसेट्स हैं। फिर हम बात करते हैं फिक्स एसेट्स की, eight one zero double nine, eight one zero double nine, जिसमें हमारी वैल्यू कम होने के बाद कितनी आई थी एसी की, सोलह हज़ार सात सौ पचानवे, सोलह हज़ार सात सौ पचानवे, विच मीन्स कि एक्चुअल वैल्यू में से जो वैल्यू थी हमारी डेप्रिसिएशन की वो भी कम होकर आई है। सो एक्चुअल वैल्यू में जो हमारी थी अमाउंट डेप्रिसिएशन का वो लेस होकर आया। और कितनी लाइबिलिटी है हमारी, लाइबिलिटी हमारी कितनी है उनचास हज़ार एक सौ दस रुपये की, उनचास एक सौ दस रुपये की। इसमें से क्या है छब्बीस छः सौ दस और बारह हज़ार पाँच सौ। तो इसमें से आपका जो छः हज़ार है, जो सात हज़ार रुपये है, वो आपका इसमें से यहाँ ट्रांसफ़र होना था। तो मैं एक बार एंटर करता हूँ और देखता हूँ सात हज़ार की एंट्री यहाँ पे कौन सी है। यहाँ पे सात हज़ार की या फिर पैंतीस सौ रुपये की या फिर कोई और। Income tax payable Raj travel, Raj travel की आई थिंक एंट्री हो सकती है कि मैंने राज ट्रैवल पेबल लिया था ना, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ राज ट्रैवल ही ले लेता हूँ, उस पार्टी का नाम। कंट्रोल ए करता हूँ, बाहर आता हूँ। अब आप चेक करेंगे तो कितना आ रहा है छत्तीस छः सौ दस, देखिए, और बारह पाँच सौ, छत्तीस छः सौ दस और बारह पाँच सौ। हालांकि दोनों ही लाइबिलिटी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट वो क्लियर है कि हमने राज ट्रैवल को पेबल नहीं माना था, एज सन्ड्री क्रेडिटर माना था।
और कितना कैपिटल है, चार लाख पचानवे हज़ार जीरो एटी नाइन, चार लाख पचानवे हज़ार जीरो एटी नाइन। तो ये था पर्पस आपको बताने का इस कंपनी के माध्यम से, इस एंट्री के माध्यम से, क्या कि हम लोग कंपनी के फाइनल अकाउंट कैसे मेंटेन करते हैं, specially at the end of the financial year. उम्मीद करता हूँ सबको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट टास्क हमारा क्या आने वाला है, वो ये आने वाला है कि अब मुझे साल चेंज करना है और मुझे 1 अप्रैल 24 से एंट्री शुरू करनी है। तो एक तो तरीका होता है कि मैं इसी कंपनी में करूं। अब इसी कंपनी में करूंगा तो जो एंट्री मेरी पहले आ रही है यहाँ से लेके यहाँ तक, वो भी तो आएंगी, मुझे वो नहीं चाहिए, सिर्फ मेरे को उसी ईयर की एंट्री चाहिए। बट मुझे क्वेश्चन क्या है कि जो मेरे ये यहाँ पे बैलेंस शीट में जो बैलेंसेज आ रहे हैं, इसको मैं कैसे लेके जाऊंगा नई कंपनी में, क्योंकि मुझे एंट्री नहीं चाहिए, मुझे ये जो फिगर्स हैं बैलेंस शीट की तो चाहिए ना मुझे, क्योंकि शो क्या करती है बैलेंस शीट, क्योंकि बैलेंस शीट जो है शो क्या करती है, ये तो करती है कि एक्चुअल कंपनी में उसकी पोजीशन क्या है, उसके बाद कितने डेटर्स हैं, कितने क्रेडिटर्स हैं, क्या लाइबिलिटीज़ हैं, क्या इनकम है, क्या खर्चे हैं। जब तक वही नहीं पता होगा तो कैसे काम चलेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से एक्सपोर्ट करके अगली वाली कंपनी में ओपन करेंगे, उसके बाद हमारा पार्ट स्टार्ट होगा किसका, इन्वेंट्री का। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट रहता है तो मुझसे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। I will definitely try to help you within a shorter period of time, and make sure कि always encourage me by giving your valuable comment because it has so much mean to me. और दूसरा, चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि इट्स अ प्रीमियम कोर्स जिसके अंदर मैं accounts, inventory, taxation, GST, TDS, TCS, even की पेरोल तक भी करवाने वाला हूँ, ठीक है। और बात करते हैं सर्टिफिकेट की, so I will also provide, उसकी टर्म कंडीशन रहेंगी, वो क्या रहेंगे डिस्कस बाद में करेंगे, बट अभी आप ध्यान रखिए लर्निंग के ऊपर। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।